हेलो ओर वरड़ी दोस्तो ईपी एफ ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ फिस में भरती आई है पद का नाम एसिस्टेंट है वेतन आप देख सकते हैं 44900 रुपे और महिला और उपरुस कोई भी सफार्म को पलाई कर सकता है यह दिया आप जाना चाहते हैं पूरी डिटेल को तो आप इस वीड दे रहा है आपको मातर 30,000 रुपे में देश के टोफ फैकल्टी से पढ़ने का मुका जिसके तहत आपको आपका स्लेबस भी करवा जाएगा साथ में आपको कंपेटी टू एक्जाम भी एक्जाम की त्यारी भी करवाई जाएगी दोस्तो यदि आप इस टेस्ट में भाग 10 माई और ड्रोपर बैच के लिए 19 माई और 26 माई दो एक्जाम डेट तो अभी रजिस्टेशन करवाकर मातर 30,000 रुपे में नीट एम्स की त्यारी करें तो दोस्तो अब बात करते हैं हम EPO ओफिस में भरती है उसके बारे में तो दोस्तो इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है आप जैसे ही उस लिंक पर कलिक करोगे आप जो हमारी ओफिसल वेब साइट है उस साइट पर आ जाओगे तो दोस्तो यहाँ पर आप हमारी साइट पर पहुंच जाओगे यहाँ पर देखिए EPFO Assistant Recruitment Online Forum 2019 ठीक है आप नीचे आओगे तो यहाँ पर पढ़ लेजिए हिंदी में सारी नोटिफिकेशन मैंने बता रख्या आपको नमस्कार दोस्तो Employment Provident Fund Organization इसकी EPFO की फूल फूम दोस्तो यह ठीक है एक नई भरती का नोटिफिकेशन जारी किया है यदि आप इंट्रेस्टन है और यूग्याता रखते हैं तो आप इस भरती के लिए अपलाई कर सकते हैं विभाग का नाम क्या है दोस्तो Employment Employee Provident Fund Organization EPFO और पद का नाम क्या है एसेस्टेंट्स ठीक है कूल पद कितने है दोस्तो असी दोस्तो असी पदो के लिए भरती है दोस्तो जो बलोकेशन क्या है दिल्ली इंडिया ठीक है दिल्ली में आपकी जो बलोकेशन रहेगी आयू सीम क्या है दोस्तो कम से कम 20 साल ज्यादा से ज्यादा 27 साल और जो अरक्सित स्रेणिया है उनको आयू में शूट भी दी जाएगी ठीक है दोस्तो और जो वेतन है यहापे आप देख सकते हैं 44,900 पे आपका वेतन रहेगा दोस्तो वेतन बहुत बड़ा है ठीक है तो आप यह फ फीस नहीं है दोस्तो ठीक है और योग्यता क्या दोस्तो ग्रेजवेशन पास कैंड़ेट इस भरती के लिए अपलाई कर सकता है यहाँ पर देखिए ग्रेजवेशन पास कोई भी कैंड़ेट इस भरती के लिए अपलाई कर सकता है महिला हो या पूरस हो ठीक है आगे दोस् है यह फारम आपको इंटरनेट से ओनलाइन अपलाई करना पड़ेगा अपलाई करने का लिंक मैंने नीचे दे दिया है वहां से आप अपलाई कर सकते हैं तो दोस्ता पर फारम ओनलाइन बरा आप आताती सेलेक्षिन प्रोसेस की तो इसमें आपका जो ओनलाइन एक्जाम होगा उसके बेस पर आपका सेलेक्षिन क्या जाएगा ठीक है उसके बाद में दोस्तों यह आप ऐसे से जिड़्डी की पीडिव डाउनलोड करना चाहते हैं चालिस पेपर के तो आप यहां पर क आप अपलाई करने का डिटेल बगारा चैक आउट कर लीजी अभी और दोस्तों जो आएड एक्जाम डेट रखे गई है वो 31 जुलाई रखे गई है और जुलाई के महीने में आपके अपके अप्लाई करना चाहते हैं तो यहां पर कली करके आप फार्म अपलाई कर सकते है यहां पर कली करके आप ओफिशल नोटिफिकेशन डावलोड करना चाहते हैं तो यहां पर कली करके आप ओफिशल नोटिफिकेशन डावलोड कर सकते हैं यहां पर कली करके आप ओफिशल साइट पर जाना चाहते हैं तो आप यहां पर कली करके आप ओफिशल वेबसाइट लिंक दिया गया है तो जाइए और नीचे लिंक से चेक आउट कर लेजिए तो दोस्तों उमीद आपको वीडियो पसंद आई होगी यदि वीडियो पसंद आई ते वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजी क्योंकि ऐसे ही जोग की नोटिफिकेशन अपडेटम आपको देता रहता हूँ जो आपके लिए बहुत जीदा हेल्फल होती है ठीक है दोस्तों सब्सक्राइब करके जुरू जाएगा और ये वीडियो आपने यहां तक देखिए आपसे भी का बहुत बहुत दन्यवाद भगवाने करे आपसे भी का दिन सुब रहे